खबर रीवा से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। रीवा के चोरहटा थाना क्षेत्र के उमरी गाँव में देर रात एक बड़ा हादसा हो गया। यहाँ पर मंदिर के गुंबद से टकराकर प्रशिक्षु प्लेन क्रैश हो गया। प्लेन में मौजूद सीनियर पायलट और प्रशिक्षु पायलट गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें उपचार के लिए संजय गांधी अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहाँ पर उपचार के दौरान सीनियर पायलट की मौत हो गई। यह प्लेन पलटन प्रशिक्षण कंपनी का बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जाँच कर रही है। घटना देर रात 12 से 12:30 बजे के बीच की बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि चोरहटा हवाई पट्टी पर यह प्लेन उड़ा था, जिसके बाद घने कोहरे के चलते यह प्लेन नीचे ही रह गया और एक आम के पेड़ से टकराने के बाद मंदिर के गुंबद से जा टकराया और क्रैश हो गया। प्लेन के टकराने से मंदिर का गुंबज भी टूटकर नीचे गिर गया। अगर यह प्लेन मंदिर से न टकराकर कहीं और टकराता तो एक बड़ा हादसा हो सकता था, क्योंकि वहाँ पर घर भी बने हुए थे। अगर प्लेन किसी घर से टकराता तो एक बड़ा हादसा हो सकता था और कई लोगों की जानें भी जा सकती थी। जैसे ही इस घटना की जानकारी पुलिस को लगी, वैसे ही बचाव कार्य के लिए पुलिस की टीम दल बल के साथ मौके पर पहुँच गई। घटना की जानकारी लगते ही ग्रामीणों की काफी भीड़ इकट्ठी हो गई मौके पर और प्लेन मंदिर के गुंबद से इतनी जोर से भिड़ा कि उसके परकच्चे उड़ गए। दोनों घायलों का स्थानीय लोगों की मदद से उपचार के लिए रीवा के संजय गांधी अस्पताल भेजा गया, जहाँ पर उपचार के दौरान सीनियर पायलट की मौत हो गई, जबकि प्रशिक्षु पायलट की हालत गंभीर बनी हुई है। रीवा में हुए प्लेन क्रैश की घटना से मृतक का नाम विमल कुमार, उम्र 60 वर्ष है, जो बिहार का रहने वाला था। घायल प्रशिक्षु के नाम सोनू कुमार 24 वर्ष है, जो जयपुर राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है, साथ ही इस बात का प्रयास कर रही है कि घटना के पीछे की वजह घना कोहरा था या किसी और वजह से यह हादसा हुआ है। घटना की जानकारी लगने के बाद जिला कलेक्टर मनोज पुष्प और एसपी नवीन वासीन भी मौके पर पहुँचे और घटना स्थल का निरीक्षण करने के साथ ही मामले की जांच को लेकर उचित दिशा निर्देश दिए। रीवा से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट।